है एवरीवन वेल्कम टू एक्जाम इस्टोक्स एक्जाम इस्टोक्स के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है तो फ्रेंट्स एससी ने एससी छेसल रिक्रूमेंट 2019-20 का ओफिशल निटिफिकेशन 3 दिसंबर 2019 को रिलिज कर दिया है तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे एससी कंबाइंड हायर सकेंडरी लेवल एक्जाम 2019-20 के बारे में इसमें हम आपको बताने जा रहे हैं कि इसके लिए क्या अप्लिकेशन डेट्स क्या है यह एक्जाम का सहलेबस भी आपको इसमें हम बताएंगे तो एक एक करके सारी अपडेट्स को देख लेते हैं तो सबसे पहले आपको बता दे अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल अभी तक जॉइन नहीं किया है तो आप अपना टेलीग्राम एप खोलिए और वहां टाइप किजिए एक्जाम स्टोक्स और इस प्रकार का आपको लोगों दिखेगा और वह चैनल आप जॉइन कर लिजिए चित्ते भी पीडिएप से और इंपोर्टेंट लिंक से आपको वहां मिल जाये करेंगी तो यह है नोटिस का स्कीरिंशोट आप लोग वीडियो को पोज करके इसे केप्चर भी कर सकते हैं इसमें इंपोर्टेंट डेट दिये हुए हैं चलिए मैं आपको सबसे पहले इंपोर्टेंट डेट बता देता हूं तो इसका जो ओनलाइन अप्लिकेशन का डेट है वह तीन दिसंबर से सुरू हो चुका है और आप 10 जन्वरी 2020 तक यह फोम अ चलेगा और आपको बता दे कि टीर वन जो एक्जाम है वह भी महीने में होने वाला है वह 2-11 मार्च 2020 को होगा और उसके पांस दिन बाद से शेचल का आपका एक्जाम स्टार्ट हो जाएगा तो जितने भी एसपिडेंट्स एससे और एससे चल दोनों का फोम बढ़े हैं त हो दोनों की तयारी करें साथ ही साथ क्योंकि दोने binding की दियर वन लगबख सेम ही होता है वह सीजयल के आरी कर रहें है उन पर सबसे पहले बता दे कि कौन-कौन से लोग eligible है कौन-कौन से श्टुएंट्स अप्लाइ कर सकते तो सबसे पहले आपको educational qualification बता देते हैं essential educational qualifications as on 1-1-2020 यानि यह जो भी educational qualification है वो आपका 1-12-20 तक complete हो जाना चाहिए तो इसमें जो पोस्ट आते हैं जैसे कि LDC, JSA, PASA, DEO सारे के लिए कम से कम आपको 12th पास करना जरूरी है यानि आपको किसी भी school या college से या किसी recognized university से आपको 12th पास होना जरूरी है और अगर आपको data entry operator post के लिए apply करना है तो आपको 12th में PCM होना जरूरी यानि math आपका complimentary subject होना चाहिए 12th में तो जितने भी experience 12th में science पढ़िए और जिन्होंने math opt किया था तो वह लोग DEO के post के लिए eligible है और बाकी जितने भी experience है जिन्होंने science नहीं पढ़िए या math उनका complimentary subject नहीं था 12th में तो वह बाकी के post के लिए apply कर सकते हैं जैसे कि आपका LDC, JSA, PA, SA और वह बाकी के post के लिए apply कर सकते हैं और आपको बता दे कि इसमें minimum age आपका क्या है तो आपको minimum age limit है 18 जितने भी experience कर चुके और जिन जो 18 साल की age पूरिक कर लेंगे एक जनवरी 2020 तक वह eligible है इस post को बढ़ने के लिए तो 18-27 साल के जितने भी experience है वह इसके लिए apply कर सकते हैं और उसके बाद भी आपको age relaxation मिला हुआ है यहां पर आपके category वाज आप नीचे देख सेकते टेबल आपको दिख़़ा होगा STSC को 5 साल का age relaxation मिला हुआ है OBC को 3 साल का और PWD candidates को 10 साल का यह unreserved candidates के लिए 10 साल का है और OBC candidate जो भी PWD category से उनको 13 साल मिलेगा age relaxation और इसी तरह STSC को 15 साल और बाकी के भी आप यहां पर देख सकते हैं एक सर्विसमें को 3 साल तो और भी candidates के लिए चेक करने के लिए आप official notification डाउनलोड कर सकते जिसका लिंक आपको description में मिल जाएगा और application की बात करें तो आपका इसका बहुत मिनिमल अप्लिकेशन भी होता है 100 रुपेज चार्ज करती है आपको ओनलाइन पे करना होता है और आपको बता दे कि यहां पर 11.3 नमर पॉइंट आप देख रहेंगे यह इंपोर्टेंट है जितने और एक सर्विसमें के निडिटेट उनको फी पे नहीं करना होता ओनलाइन उनको फी यह फोम भरने का मुका दिया जाता है तो जितने अभी फीमल के इंडिडेट से वह जरूर भड़े इस पोम को और इसका एक्जाम का आपको कुछ बता देते हैं तो यह आपका तीन टीर म आपका computer-based online test होता है जिसमें आपके 100 multiple choice questions आते हैं तीर 2 में आपके बता दे कि descriptive का paper होता है जिसमें आपको later organize कराया जाता है और इसमें आपके चार subject होते हैं और total 100 question आते हैं 200 marks के सबसे पहला subject जो है वह है English language का subject इसमें आपके 25 questions आएंगे 50 marks के लिए और इसी तरह दूसरा सब्जेक्ट हो जाता है जिसमें आपके 25 questions आएंगे फिर से और 50 marks उसका भी होगा और quantitative attitude का होगा इसमें question 25 questions होंगे और 50 marks से लिए भी होगा और general awareness के question 25 आएंगे आपको 50 marks से लिए दोस्तों आपको बता दे कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें कि हम जितने का समय दिया जाता है 100 questions solve करने के लिए और 80 minutes का time दिया जाता describes के लिए जो भी students describes को लेके जाते है एक्जाम के लिए और यहां पर कुछ और details है 100 questions होंगे आपके और marking scheme आपको यहां पर समझा दे कि आपको पर कर इस correct answer के लिए आपको 2 marks मिलेंगे यानि यह 100 question का है अगर आप 100-100 सही करते हैं तो आपका 200 marks का होगा 0.50 आपका negative marking होता है अगर आपने कोई एंसर रोंग किया तो इसके लिए आपका 0.50 minus हो जाएगा आपके total marks में से आगे बढ़ते और यहां पर बात कर लेते हैं से सेलेवास 2019-20 तो यहां पर English language का सेलेवास है आप वीडियो को पोज़ जाएंगे English paper में और इसमें कुछ में इंपोर्टेंट्स आपको बता देता हूं इसमें आपको synonyms आते हैं इंटोनिम साते हैं और spelling टेस्ट आता है idiom phrases आते हैं one word substitution आते हैं sentence improvement voice narration और इसी तरह आपके close test और reading comprehension के पेसे जाते हैं इसमें आपके फिगर काउंटिंग और ड्रोइंग और एनालोजी लेटर से लिलेटेड वर्ड प्रोब्लम्स इस टैप के questions आपके पूछे जाते हैं तो आप यह इसकीन सोट ले सकते हैं और दोस्तों आपको बता दे कि हम जल नहीं आपको पूरा subject वाज वीडियो देंगे कि आपको कि subject के लिए कैसे prepare करना है तो अब अगला देखते हैं अगला कौन सा subject है और यह अगला सब्जेक्ट है क्वांटिटिटी इसमें आपके arithmetic और advanced math से 25 questions आते हैं इसमें आपका important जो भी चेप्टर है मैं यहाँ पे mention कर दिया हूं आप इसका screen सोट ले सकते हैं इसमें आपके number system, algebra, geometry और अगले sheet पर देखेंगे हम और यहाँ पर mensuration, trigonometry और statistical charts यानि DI के कुछ questions और pie chart के questions आपके आते हैं तो इसमें आप बहुत और भी chapters होते हैं जो इसी में mention हैं आप screen source जरूर ले लिजिए ताकि आपको याद रहे कि आपके कौन-कौन से chapter है और हम exam pattern और syllabus के उपर एक detail video अलग से भी बना देंगे और general awareness के section देख ले तो आपके इसमें current affairs आते हैं और history, geography, economics, general policy और scientific research यानि science से भी आपके questions पूछे जाते हैं general awareness में तो वह भी आप screen source ले लिजिए आपके इतने important chapter है और subject आपको कभर करने है general awareness section के लिए और दोस्तों अगर आप previous year question paper SS SSL कर डाउनलोड करना चाहते हैं ताकि आपको पता चल सके कि previous year exam में questions के क्या level थे और क्या difficulty थी और उसको solve करके आप practice करना चाहते है तो इसका link मैंने description में दे दिया है आप वहां से जाके PDF डाउनलोड कर सकते सारे shift का English, Hindi, दोनों में आपको questions paper मिल जाएंगे और आपको हमा आप चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद